हम लोग आज नया चैप्टर ट्रायंगल पढ़ेंगे, जिसमें ट्रायंगल में कॉन्ग्रुएंस ऑफ ट्रायंगल की बात हम करेंगे। उसके पहले ट्रायंगल में क्या-क्या बातें हैं आप उसको समझें। जैसे आप जानते हैं कि non collinear three lines, non collinear lines sense, जैसे ये लाइन है और एक लाइन अगर हमने ए बी ले लिया, दूसरा लाइन अगर मान लीजिए कोई भी ले लिया और फिर सी डी बी सी कर लिया या कोई लाइन हमने सी डी कर लिया, अगर ये थ्री लाइंस कोलिनियर हैं तो इससे ट्रायंगल नहीं बनेगा। तो ट्रायंगल बनने के लिए सबसे पहले तो हमारे ये थ्री लाइंस जो होने चाहिए नॉन कोलिनियर होने चाहिए, और ये थ्री लाइंस जो हो अगर नॉन कोलिनियर है तो उससे अगर हम कोई, अगर दोनों पेयर दो लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करे तो जो ग्राफ बनेगा उसे हम ट्रायंगल कहेंगे। जैसा कि आप देख सकते हैं ये फर्स्ट लाइन है, ये आपका सेकंड लाइन और ये third line. First line second line को एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट करती है जिसका अगर हम नाम ए करें, सेकंड और थर्ड एक पॉइंट पर इंटरसेक्ट करती है जिसका नाम हम अगर बी दें, और थर्ड और फर्स्ट ने इंटरसेक्ट किया वो पॉइंट अगर सी है, तो यह ग्राफ आप देख सकते हैं A B C is an is a triangle. तो यह आप एक ट्रायंगल ए बी सी देख रहे हैं। तो सबसे पहले ये समझना है कि थ्री लाइंस अगर नॉन कोलिनियर लाइंस हैं तो उससे हम अगर फिगर बनाते हैं थ्री लाइंस को लेकर के तो हमारा ये ट्रायंगल बन रहा है। तो इस ट्रायंगल में कुछ और बातें आपने पीछे के लेक्चर में देखा था कि अगर ये एक ट्रायंगल एबीसी है तो इसके थ्री इंटरनल एंगल, एंगल आप देख जो देख रहे हैं, एंगल आप जो देख रहे हैं, angle A, angle B, angle C, तो इसका सम आपने पढ़ा है कि 180 डिग्री होता है। आपने पढ़ा है angle A plus angle B plus angle C equal to 180 degree. ये आपका ट्रायंगल तभी है जब इसके तीनों इंटरनल एंगल का सम 180 होना चाहिए। 180 से पॉइंट वन पॉइंट वन या कुछ भी कम नहीं है ना 180 से अधिक, ये 180 के इक्वल ही होना चाहिए। साथ में एक बात और आप जान लें, इसकी साइड की लेंथ अगर ए बी है, एक लाइन आपकी बी सी लेंथ है और एक आपका, अ, सी ए, इसकी लेंथ की बात कर रहे हैं, इसको हमने मार्क कर लिया।
तो इसके लेंथ में किसी भी दो साइड के लेंथ को अगर सम करें तो हमेशा तीसरी साइड से बड़ी होनी चाहिए, तब हम कह सकते हैं कि वो ट्रायंगल बनेगा। जैसा कि आप देखें मॉड ए बी प्लस अगर मॉड आपने बी सी कर लिया तो ये हमेशा ग्रेटर होना चाहिए मॉड ए सी के। या आपने mod A B plus mod A C कर लिया तो अब यह ग्रेटर होना चाहिए मॉड बी सी के। या आपने mod A C plus mod B C कर लिया तो यह ग्रेटर होना चाहिए मॉड ए बी के। इसका सेंस ये है कि किसी भी इस ट्रायंगल में कोई भी दो लाइन का अगर हम लेंथ का सम करते हैं तो हमेशा वो तीसरी लाइन के लेंथ से ग्रेटर होनी चाहिए। तो ये बात भी आपको ध्यान देनी होगी। साथ में आपने ट्रायंगल में अब हम पढ़ेंगे congruence of triangles. Congruence of triangle क्या होता है पहले इसको समझें। जैसे मान लीजिए हमने एक ट्रायंगल ले लिया एबीसी और एक अदर ट्रायंगल हमने ले लिया पी क्यू आर, ठीक है। इस दोनों ट्रायंगल को हम कॉन्ग्रुएंस कह सकते हैं कब, जब इसका इंटरनल एंगल और इसका इंटरनल एंगल आपस में इक्वल हो। जैसा कि एंगल ए करस्पॉन्डिंग एंगल की बात करें, अगर एंगल ए यहाँ है तो एंगल पी से इक्वल हो जाए, एंगल बी आपका एंगल क्यू से इक्वल हो जाए और एंगल सी आपका एंगल आर से इक्वल हो जाए, तो हम कह सकते हैं कि ट्रायंगल एबीसी कॉन्ग्रुएंस के लिए ऐसे लिखते हैं, ये साइन हम यूज करते हैं। तो triangle ABC equal to triangle P Q R. किसी स्टूडेंट ने अगर ऐसा लिख दिया triangle ABC congruence triangle हमने क्यू पी आर कर दिया, तो ये रॉन्ग हो गया, ये गलत हो गया, ये लिखना गलत होगा, क्योंकि अगर एंगल ए इक्वल है एंगल पी का तो यहाँ फर्स्ट में पी ही होना चाहिए था। अब इसका सेंस ये हो गया कि एंगल ए इक्वल है एंगल क्यू का, एंगल बी इक्वल है एंगल आर का और एंगल सॉरी पी का, और एंगल सी इक्वल है एंगल आर का। तो इस तरह से करस्पॉन्डिंग, करस्पॉन्डिंग एंगल इक्वल होना चाहिए। जैसा कि आप देख सकते हैं अगर यह ट्रायंगल एबीसी है तो इसके करस्पॉन्डिंग एंगल आपका कहलाएगा ए का पी, ऐसे आप देख सकते हैं, और बी का क्यू और सी का आर। या अगर ऐसा कहीं आपको दिख गया, जैसे सपोज करो कि हमने दे दिया ट्रायंगल एक्स वाई जेड, कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल हमने कर लिया एस टी यू, ऐसा कर लिया। और इसका अगर ऐसा दिया गया है तो इसका मतलब यह है कि ट्रायंगल ये आपका इस ट्रायंगल का कॉन्ग्रुएंस है। तो कॉन्ग्रुएंस है तो इसमें आपको समझना चाहिए कि यह एंगल x इक्वल होगा एंगल S के, और एंगल y इक्वल होगा एंगल T के, और एंगल Z इक्वल होगा एंगल U के। तो इस तरह से अगर दो ट्रायंगल आपको दिए गए हैं और दोनों ट्रायंगल का इंटरनल एंगल एक दूसरे से इक्वल है तो दोनों ट्रायंगल को हम कॉन्ग्रुएंस ट्रायंगल कह सकते हैं। साथ में ये थ्री एंगल्स इक्वल हुआ तो ये तो कॉन्ग्रुएंस हो गया, इसकी और भी प्रॉपर्टी है, हम आगे चल के पढ़ते हैं कि उसमें एक और दो ट्रायंगल में दो साइड अगर इक्वल ले लिया जाए या एक एंगल तो क्या ऐसा कॉन्ग्रुएंस हो सकता है, या हमने थ्री साइड्स को इक्वल ले लिया तो क्या ऐसा हो सकता है, इसकी प्रॉपर्टी की बात करते हैं। पहले आपको ये समझना होगा, ध्यान से समझिए। फिर से एक बार बात करते हैं कि ट्रायंगल एबीसी अगर ट्रायंगल पी क्यू आर के कॉन्ग्रुएंस है तो उसका internal angle A angle P के इक्वल होगा, एंगल बी एंगल क्यू के इक्वल होगा। सपोज करो कि यह ए, ए जो है आपका पी के इक्वल नहीं है, ये हम दूसरा कर दे रहे हैं, सपोज करिएगा, यहां से ध्यान से देखिएगा, इसको समझना, ये थोड़ा सा भी इधर उधर आपने किया तो ये गलत हो जाएगा। जैसे सपोज करो कि हमने यहां पे कर लिया ये Q इक्वल है A के और हमने R को कर दिया सेकेंड, और इसको हमने कर लिया ये। इसका सेंस है कि एंगल A इक्वल हो रहा है एंगल Q के, ध्यान दीजिएगा, एंगल A इक्वल हो रहा है एंगल Q के, तो यहां से एंगल Q कर दीजिए, और एंगल B इक्वल हो रहा है एंगल R के, और एंगल A इक्वल हो रहा है, सॉरी A हो चुका है एंगल आपका C, और एंगल C इक्वल हो रहा है एंगल P के। अब यहां पे देख सकते हैं ये ट्रायंगल आपको जो दिए गए थे इसमें एंगल A इक्वल था एंगल Q के, तो इसको आप ऐसे लिख सकते हैं triangle ABC congruence triangle. ध्यान दीजिएगा, अब आपको ये देखना होगा कि इस ट्रायंगल एबीसी में अगर दूसरा ट्रायंगल पी क्यू आर के कॉन्ग्रुएंस है तो एक कौन सा एंगल किस एंगल के इक्वल है वो उसको आप ऐसे अरेंज करेंगे। जैसे कि एंगल ए है तो एंगल ए इक्वल था एंगल क्यू का, तो यहां पर क्यू लिखना होगा।
अब आप सेकेंड एंगल को देखेंगे, सेकेंड एंगल बी है तो सेकेंड एंगल बी आपका इक्वल है यहाँ पर आर से, तो यहाँ पर आपको आर लिखना होगा। और थर्ड आपका एंगल सी इक्वल है एंगल पी के, तो यहाँ पर आपको पी लिखना होगा। इस तरह से आप लिखते हैं तो ये सही है। अगर किसी बच्चे ने, किसी स्टूडेंट ने ऐसा लिख दिया कि angle A B, triangle A B C congruence triangle P Q R, तो यह आपका गलत हो जाएगा। तो इसलिए इस बात का आप ध्यान रखेंगे कि आपको कैसे इसको लिखना है, लिखने में भी थोड़ी सी गलती नहीं होनी चाहिए। तो आपने अभी दो ट्रायंगल लिया जिसमें आपने इंटरनल एंगल तीनों इक्वल था। आगे हम ऐसा भी पढ़ेंगे जिसमें दो साइड और एक एंगल से भी कॉन्ग्रुएंस होता है। फिर आपका अगर थ्री साइड ही इक्वल कर लिया जाए तब भी कॉन्ग्रुएंस होता है, या दो साइड और एक उसका एंगल इक्वल होगा तब भी होता है। तो ये भी चीज़ें हम आपको अभी डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहला काम आपने ये सीखा कि कॉन्ग्रुएंस हम कैसे बनाते हैं दो ट्रायंगल के बीच। आप देखें, जैसे हम फिर से दो ट्रायंगल लें, इसको हमने एबीसी कर लिया और इसको हमने पी क्यू आर कर लिया। इसका <clears throat> हमने थ्री कर लिया, इसको हमने फाइव कर लिया और इसको हमने सिक्स कर लिया। इसको हमने थ्री कर लिया, इसको हमने सिक्स कर लिया, इसको हमने थ्री कर लिया, इसको हमने फाइव कर लिया। ये लेंथ की बात कर रहे हैं। चलो हमने लिख लिया सेंटीमीटर। इस ट्रायंगल एबीसी में और इस ट्रायंगल पीक्यूआर में हमने इसके जो लेंथ है हमने लिया, और लेंथ में आप देखेंगे कि जो लेंथ आपके ये तीनों साइड का था वही लेंथ आपके इस ट्रायंगल में लिया गया है, लेकिन आप देख सकते हैं कौन साइड किसके इक्वल है। आप देखेंगे कि ए बी इक्वल हो रहा है पी क्यू के, साथ में आप देखेंगे कि क्यू आर इक्वल हो रहा है, या फर्स्ट पहले लिखा जाए बी सी इक्वल हो रहा है क्यू आर के। आप देखेंगे सॉरी बी सी इक्वल हो रहा है पी आर के, और आपका ए सी इक्वल हो रहा है क्यू आर के। तो यहाँ ये दोनों भी ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंस हैं, ये दोनों ट्रायंगल भी कॉन्ग्रुएंस हैं, लेकिन आपको अब समझना होगा कि कौन साइड किसके इक्वल है, उसको लेकर के आप यहाँ अरेंज करेंगे। जैसे सबसे पहले आप ऐसे लिखिए ट्रायंगल एबीसी, ध्यान दीजिएगा, ये तो आपने लिख लिया एबीसी। अब आप एबी साइड पीक्यू के इक्वल है, तो आप यहां पर लिखिए ट्रायंगल पीक्यू आर। अब आप देखें ये सही है या गलत। अगर इसको आपने जो लिखा है तो इसके साइड भी करस्पॉन्डिंग होना चाहिए। जैसे आपका ए बी अगर पी क्यू के इक्वल है तो देख सकते हैं आप ए बी पी क्यू के इक्वल है। इसके बाद अगर बी सी इक्वल है पी आर के, तो बी सी यहां पी आर के इक्वल होना चाहिए। तो अब आपको यहां पे करना होगा बी सी पी आर, तो बी ए बी तो आपने इक्वल कर लिया, इसके साथ साथ अगर बी सी है पी आर के इक्वल तो इसको आप ऐसे लिखेंगे क्यू पी। देखिए वो गलत था, तो यहां पर अगर आपने क्यू पी कर लिया तो देखें आप पी आर के इक्वल होना चाहिए बी सी, देख लीजिए बी सी पी आर के इक्वल है। अरेंजमेंट सही होना चाहिए। अब इसके बाद ए सी की बात करते हैं। अब ए सी पर आइए, ए और सी देख सकते हैं, ए और सी क्यू आर के इक्वल होना चाहिए जो कि है। तो अरेंजमेंट आपका अगर सही नहीं होगा, अब इससे ये आपने साइड को एक अरेंज किया तो उससे एंगल भी आपको क्लियर हो गया। इसका मतलब ये हुआ कि एंगल ए क्यू के बराबर होगा, कि क्यू के इक्वल होगा, और एंगल बी आपका एंगल पी के इक्वल होगा, और एंगल सी एंगल आर के इक्वल होगा। तो अगर कोई ट्रायंगल के थ्री साइड दूसरे ट्रायंगल के three sides corresponding sides equal हैं तो वह दोनों ट्रायंगल भी आपके कॉन्ग्रुएंस ट्रायंगल कहलाते हैं। और लिखने का आप तरीका समझे, पहले यहां पर लिखा गया था पी क्यू। तो जब आपने पी क्यू किया तो उस समय यह क्यू आपका यहां था और क्यू आर बराबर नहीं था आपके बी सी के, देख सकते हैं क्यू आर बराबर था ए सी के। तो इसलिए ये अरेंजमेंट भी आपको समझना होगा और बहुत बड़ी बात नहीं है, इसको बढ़िया से आप समझ सकते हैं। यह एक गेम है यहाँ पे जो आपको सेट करना है। तो आपने समझा कि दो ट्रायंगल अगर हम लेते हैं और उसमें दोनों ट्रायंगल का corresponding angles are equal, then two triangles are congruence triangle. And आपने ये भी देखा कि two triangles, in two triangles A B and A B C and P Q R corresponding sides are equal, then given two triangles are congruence triangle. तो इस तरह से आपने यहाँ भी दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंस समझा और इसको अरेंजमेंट भी कैसे इसको हम लिखेंगे ये बात भी आपने सीखा। अगर आपने ऐसा लिख दिया जैसा कि अभी हमने पहले लिया था ट्रायंगल एबीसी कॉन्ग्रुएंस ट्रायंगल आपने पी क्यू आर कर दिया और ये दिया गया था ऐसे, ये गलत हो गया। क्यों गलत हुआ? आप देखें ए बी इक्वल है किससे, पी क्यू के, क्योंकि ये भी फाइव है ये भी फाइव है, तो यहां तो ये सही हो रहा है, ए बी है इक्वल पी क्यू के, लेकिन सारे साइड को आपको देखना होगा। अब चलिए सेकंड और थर्ड लीजिए, बी सी और क्यू आर लीजिए, तो बी सी इक्वल है सिक्स और क्यू आर इक्वल है थ्री, इक्वल नहीं है तो इसलिए ये गलत होगा। यहां पर ए बी इक्वल तो सही है, P Q equal to five, but B C not equal to Q R and A C not equal to P R. तो आप देख सकते हैं ये सभी इक्वल होने चाहिए थे। अगर ये इक्वल नहीं है तो आप उसको कॉन्ग्रुएंस ट्रायंगल नहीं कह सकते हैं। तो उसके साइड भी अरेंजमेंट आप सही से करेंगे और साथ में उसके एंगल, तो अगर साइड अरेंजमेंट सही होता है तो एंगल इक्वल हो जाएगा, अगर एंगल अरेंजमेंट सही है, करस्पॉन्डिंग आपने लिखा है उसको, तो वो करस्पॉन्डिंग एंगल अगर इक्वल है तभी आप दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंस ट्रायंगल कह सकते हैं। कुछ आगे की बातें हम फिर से देखते हैं। आप देखेंगे यहाँ पर एक लिया गया है side angle side, side angle side S A S congruence rule.
तो two triangles are congruent, congruent if two sides and included angle of one triangle are equal to the two sides and the included angle of the other triangle. तो यहाँ पे अगर ये और टू Triangles आर कॉन्ग्रुएंट, जैसा कि आप देखेंगे यहाँ पे अगर हमने एक ट्रायंगल ले लिया ए बी सी और हमने ले लिया यहाँ पर पी क्यू आर, ध्यान दीजिएगा जैसा कि two side, side angle side, जैसे हमने ये साइड ले लिया इस साइड, हमने ये साइड ले लिया इसके इक्वल, और ये जो दोनों साइड आपने लिया है इन दोनों साइड से इंक्लूडेड एंगल की बात कर रहे हैं। ये साइड और ये साइड का इंक्लूडेड एंगल ये कहलाएगा, ये नहीं कहलाएगा, ये नहीं कहलाएगा, क्योंकि अगर इस एंगल की आप बात करते तो इस साइड और इस साइड का इंक्लूडेड एंगल कहलाता। तो इसलिए ये साइड, दो साइड कोई भी ट्रायंगल हो उसके दो साइड की अगर बात कर रहे हैं तो उसका इंक्लूडेड एंगल वही होगा जो दोनों साइड का इंटरसेक्ट पॉइंट से बनेगा। तो ये एंगल आपका इन दोनों का इंक्लूडेड एंगल कहलाएगा। उसी तरह इन दोनों का इंक्लूडेड एंगल ये कहलाएगा। तो उसने ये कहा है कि अगर थियरम ने कि किसी भी दो ट्रायंगल का दो साइड और उसका इंक्लूडेड एंगल आपस में इक्वल होगा तो ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंस होंगे। जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, इसको लिखा जा सकता है A B C, triangle A B C. तो ये आप ध्यान दीजिएगा, कॉन्ग्रुएंस आप करने जा रहे हो तो ए बी इक्वल है तो पी क्यू के, और यहाँ पर पी आपको ऐसे लिखना पड़ेगा क्यू पी और आर। इससे आपको क्या मिला, ए बी इक्वल हुआ किससे, क्यू पी से, तो फिर ए सी भी इक्वल होना चाहिए क्यू आर के, सॉरी क्यू आर नहीं, आपका सही था पी क्यू। हाँ देख लीजिए आप, ए सी भी इक्वल होना चाहिए पी क्यू के, सॉरी पी आर के, तो यहाँ पर ए सी इक्वल है पी आर के, फर्स्ट और थर्ड आप देख सकते हैं, फर्स्ट और थर्ड, यहाँ भी फर्स्ट और थर्ड। तो इस तरह से आपका ये ट्रायंगल दोनों कॉन्ग्रुएंस होगा और अदर थर्ड साइड भी अब इक्वल हो जाएगा। तो जब किसी भी रीजन से अगर आपका दो साइड और एक उसका इंक्लूडेड एंगल से आपका ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंस हो रहा है, तो इसका सेंस अब ये है कि अब ये थर्ड साइड जो इक्वल नहीं दिया गया था वो भी इक्वल हो गया। अगर ये ऐसा है तो then sides B C equal Q R, अब ये भी इक्वल हो जाएगा। साथ में other two angles corresponding angles are equal, जैसा कि अब अदर टू कौन कहलाएगा, तो एंगल बी इक्वल होगा एंगल क्यू के और एंगल सी इक्वल होगा एंगल आर के। तो कोई भी दो ट्रायंगल जब कॉन्ग्रुएंस होंगे तो उसके बाद उसका तीनों internal angle, corresponding internal angle और तीनों करस्पॉन्डिंग साइड्स आर इक्वल, ये आपको ध्यान देना होगा। इस पर हम एक क्वेश्चन लेते हैं, उसको करके दिखाते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे एक क्वेश्चन लिया गया है, in figure O A equal to O B, O A equal to O B and O D equal to O C, O D equal to O C, ये आपको इक्वल दिया गया है, क्वेश्चन ने बोला है। तो आपको प्रूफ क्या करना है, आप देख सकते हैं कि फर्स्ट प्रूफ करना है या so that triangle A O D, A O D and triangle B O C congruence triangle and A D parallel B C. सबसे पहले आपको ये सोचना होगा कि दो ट्रायंगल को अगर हमें कॉन्ग्रुएंस प्रूफ करना है तो उसमें क्या दिखाना होता है। आप जानते हो कि अगर दो ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंस प्रूफ करना है तो उस ट्रायंगल का करस्पॉन्डिंग एंगल्स आर इक्वल दिखाएं या करस्पॉन्डिंग साइड्स आर इक्वल दिखाएं। तो यहां पे देख सकते हो अगर ए को उसने बोला है कि बी ओ सी के इक्वल है ए ओ बी, तो ए इक्वल होना चाहिए एंगल ए बी के, एंगल ओ होना चाहिए एंगल ओ के, ओ सेंस ये, ये आप ऐसे लिख सकते हैं इसको, इस ट्रायंगल के लिए ए ओ ऐसे कहलाएगा, ए ओ डी और इक्वल होना चाहिए आपका बी ओ सी के, और डी इक्वल होना चाहिए सी के, एंगल डी इक्वल होना चाहिए एंगल सी के। तो ये आपका टारगेट होना चाहिए आपको ये दिखाने के लिए। और साथ में पहला आप ध्यान दें कि ये हम किसी तरह शो करें तो आप देखेंगे सॉल्यूशन में गिवन है O A equal to O B and O D equal to O C.
Angle C O B is equal to angle A O D. ये इक्वल क्यों होगा भाई? इसलिए इक्वल होगा कि ये वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं, ये दोनों एंगल वर्टिकली अपोजिट एंगल्स हैं, because ये वर्टिकली अपोजिट एंगल। और आपने पढ़ा है कि vertically opposite angles are equal, ये आपने पिछले लेक्चर में पढ़ा है, लाइन एंड एंगल में आपने पढ़ा है चैप्टर में। तो यहाँ से ये एंगल ये एंगल इक्वल हो गया। और अभी इसके जस्ट पहले आपने एक थ्योरम पढ़ा कि किसी दो ट्रायंगल का दो साइड और उसका इंक्लूडिंग, इंक्लूडेड एंगल्स अगर दूसरे ट्रायंगल के दो corresponding sides and include दोनों साइड का angle are equal, then triangles are congruent. तो यहाँ से आप लिख सकते हैं ट्रायंगल, आप देखेंगे ट्रायंगल ये इसके इक्वल है, तो अरेंज भी करना होगा, ध्यान दीजिएगा अरेंजमेंट सही होना चाहिए। अगर सी बी सी ओ इक्वल है आपका तो ऐसे लिखना होगा आपको A O D congruence triangle A equal आपका, हाँ हमको साइड से मतलब है, तो ए ओ अगर इक्वल है ओ बी के तो यहाँ पर बी ओ लिखना पड़ेगा क्योंकि एंगल ओ को बराबर दिखाना होगा, बीच में लेना पड़ेगा और डी लेना होगा, सॉरी सी लेना होगा। आपने देखा फर्स्ट आपने प्रूफ कर लिया, तो जब ये फर्स्ट प्रूफ हुआ तो हमने बताया कि जब दो ट्रायंगल्स आर इक्वल होते हैं, कॉन्ग्रुएंस हैं, <clears throat> तो उसके corresponding angles and corresponding sides are equal, also equal. तो यहाँ से आप देख सकते हैं एंगल ए इक्वल हो जाएगा एंगल बी के, एंगल ए इक्वल होगा एंगल बी के, then और एंगल डी इक्वल होगा एंगल सी के। वो तो पहले से इक्वल आप कर चुके हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। तो अब ये इक्वल हो गया इसके और ये इक्वल हो गया इसके। तो आप यहाँ पर ये देखिए कि यहाँ से अगर ऐसा आपने किया और ये ऐसे ये इक्वल हो रहा है इसके, तो आप देख सकते हैं कि यह आपका दो पैरेलल लाइन को अगर एक ट्रांसवर्सल लाइन इंटरसेक्ट करती है तो अगर उसके alternate interior angles are equal then two lines are parallel. या पैरेलल है तो और अल्टरनेट इंटीरियर एंगल अगर उसको कट करती है, सॉरी, अगर कोई एक ट्रांसवर्सल लाइन इंटरसेक्ट करती है तो उसका अल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल होता है, पैरेलल है तो। अगर ऑलरेडी दो लाइन है, पैरेलल नहीं दिया गया है और उसको एक ट्रांसवर्सल लाइन इंटरसेक्ट करे और उसका अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स अगर इक्वल होता है तो दोनों लाइन पैरेलल होगी। तो इससे आप ये जानते हो कि अगर ये अगर इक्वल है तो ये लाइंस आर पैरेलल. जैसा कि आपने पढ़ा था, फिर से मैं एक बार चर्चा कर दूं कि ये दो लाइन अगर पैरेलल है, एल और एम, एल पैरेलल एम, और ये लाइन आपको कट करती है तो ये और ये एंगल इक्वल होगा, क्योंकि ये ट्रांसवर्सल अल्टरनेट इंटीरियर एंगल आपने प्रूफ की किया था। और सपोज करो कि पैरेलल नहीं दिया है, ये दो लाइन है, हमको नहीं मालूम है ये एम क्या है, ये कोई ट्रांसवर्सल लाइन है पी और ये इक्वल है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल है। तो आपने ये भी पढ़ा है कि जब अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है इक्वल है तो ये लाइन भी पैरेलल होगी। तो यहाँ से वही बात है कि अगर यह एंगल यह एंगल इक्वल है और ये जो है दोनों alternate interior angles, then, then line BC parallel DA। तो इस तरह से आपने यहाँ प्रूफ कर लिया कि यह दोनों पैरेलल होगा। तो ये आपने अभी ये क्वेश्चन, अ, कंप्लीट किया और, अ, <clears throat> इसमें हम नेक्स्ट लेक्चर में और बहुत सारी बातें करेंगे। आप एक एक टॉपिक को ध्यान से समझ करके सीखना है, बुक को लेकर के खुद भी पढ़ना है। वो बुक में हर बातें लिखी होती है जिसको हम जैसे टीचर आप तक पहुंचाते हैं। तो इसलिए आप बुक की हर बात को ध्यान से समझना होगा, एक एक बात उसको पढ़ना होगा, स्वयं उन क्वेश्चन को लेके आपको करना होगा और एग्जाम्पल, एक्सरसाइज सारे क्वेश्चन आप करेंगे। साथ में आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो नंबर आप क्वेश्चन कोई बड़ी बात नहीं है, आप कोई भी क्वेश्चन को कर लेंगे। तो इसलिए बुक से ज़्यादा से ज़्यादा जुड़े रहना है, सेल्फ स्टडी खूब करना है, क्योंकि कितना भी पढ़ाया जाए, कितना भी आप, अ, किसी और से पढ़ेंगे, जब तक आप अपने से नहीं पढ़ते हैं तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। प्रैक्टिस आप करते रहेंगे। Mathematics just like a game, तो यह एक गेम है, इसके साथ खेलने की ज़रूरत है। तो बढ़िया से, अ, मैथ के साथ खेलते रहें, पढ़ते रहें, सीखते रहें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। आगे आप लोग मन लगा के पढ़ें, सीखें। अच्छा, thank you.